दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भी इनकम टैक्स की जो नई सेक्शन है 194Q, उस सेक्शन के रिगार्डिंग जो इम्प्लीमेंट्स है, जो हमारी बुक्स ऑफ मेंटेन होनी है उस रूल के अकॉर्डिंग, तो उस रूल के अकॉर्डिंग हमें बिजी सॉफ्टवेयर में उसकी कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग किस प्रकार करनी है, ताकि जब हम हमारे सप्लायर्स का जो Purchase Invoice हमारे पास आए या अगर हम हमारे सप्लायर्स को एडवांस पेमेंट करें 194Q रूल के एक्ट में, तो उसका ऑटो TDS है जो डिडक्ट हो जाए और जो TDS की रिटर्न है 26Q वो भी ऑटोमेटिकली तैयार होती रहे। तो किस प्रकार हमें कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग करनी है बिजी सॉफ्टवेयर में, ये आज हम इस वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आज के इस वीडियो का आप एंड तक कंप्लीट देख लेते हो तो आपको बिजी सॉफ्टवेयर में 194Q के रिगार्डिंग जो भी आपकी क्वेरी रहेगी वो सारी सॉल्व हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस करें, क्योंकि हम इस चैनल पर बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर और टेली प्राइम सॉफ्टवेयर की प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना जो बिजी सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट यानी कि जो अभी जो लेटेस्ट जो रिलीज चल रही है बिजी 21 की 3.6 की, तो सबसे पहले तो आपको अपना बिजी सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है। और उसके बाद में आप अपनी बिजी सॉफ्टवेयर में, अगर आपकी कंपनी ऑलरेडी क्रिएट है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आप अपनी बिजी सॉफ्टवेयर में फर्स्ट टाइम कंपनी क्रिएट कर रहे हो तो आप जैसी कंपनी क्रिएट करोगे तो उसके बाद में आपको TDS और टीसीएस से रिगार्डिंग कुछ सेटिंग को इनेबल करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको अपने बिजी सॉफ्टवेयर के ऊपर जो एडमिनिस्ट्रेशन मेनू आपको जो दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में आपको जाना होगा इस कॉन्फ़िगरेशन की सेटिंग पर। इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें फर्स्ट ऑप्शन दिखाई देगा फीचर्स एंड ऑप्शन का। हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ फीचर्स एंड ऑप्शंस हमारे सामने ओपन होंगे और इसमें से हमें सेलेक्ट करना होगा TDS एंड टीसीएस के बटन को। इस पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये दोनों जो टैक्स है ये हमारे ऊपर आपको शो होंगे, इनेबल TDS रिपोर्टिंग और इनेबल टीसीएस रिपोर्टिंग। तो अगर आपकी कंपनी पे टीसीएस भी एप्लीकेबल हो रहा है तो आपको दोनों फीचर्स इनेबल कर रहे हैं, TDS हो रहा है तो आपको TDS भी करना पड़ेगा। अगर आपके ऊपर दोनों लागू नहीं हो रहे तो आपको ये इनेबल करने की जरूरत नहीं है। अब मान लीजिए आपकी कंपनी पर 194Q यानी कि जो गुड्स पे जो परचेज पे जो TDS डिडक्ट करना है वो आपके ऊपर कंपनी के ऊपर लागू हो रहा है, तो आपको इनेबल TDS को रिपोर्टिंग को टिक करना होगा। जैसे हम टिक करेंगे तो कुछ इस तरीके की विंडो हमारे सामने ये हाईलाइट फीचर ऐसे हो जाएंगे।
जैसे कि टेन नंबर है, फ्लैट नंबर है, ये सारा इंफॉर्मेशन, बेसिक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। और उसके बाद में जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आपको सबसे पहले तो ये चीज़ देखना है कि check previous year data for TDS under section, इसको आपको यस रखना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे रखना है warning for TDS in purchase under section 194Q। तो इसको आपको वार्निंग ओनली पे रखना है, क्योंकि आप इस पर क्लिक करोगे तो तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, तीनों में से नो एक्शन, वार्निंग ओनली और डोंट अलाउ। तो आपको नो एक्शन भी नहीं करना है, डोंट अलाउ भी नहीं करना है, आपको केवल वार्निंग ओनली पे रखना है। और उसके बाद में इसके जो नेक्स्ट फीचर्स है इसका आगे वाला, warning for TDS in payment, यानी कि अगर आप एडवांस पेमेंट करते हो तो भी आपका TDS है जो डिडक्ट होना चाहिए। तो ये इस फीचर्स को भी आपको वार्निंग ओनली पे रखना है। तो सबसे पहले तो आपको कंपनी क्रिएट करते ही इस फीचर्स को इनेबल करना है, क्योंकि अगर आप लेजर क्रिएट कर लोगे तो आपको वापस फिर उन्हीं लेजर्स को मॉडिफाई करके वापस एडिट करना पड़ेगा। तो इससे पहले आप अपने TDS की कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग को आपने ऑन कर लिया और इसको हम करते हैं यहाँ से सेव। तो जैसे सेव कर लिया, हम स्केप करके हमारे मेन डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। अब उसके बाद में हमें, जैसा कि हमारे पास ये इनवॉइस है सुमित एंड कंपनी का, हमने परचेज किया है और सबसे पहले हमें सुमित एंड कंपनी का लेजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा। हालांकि मैंने कर रखा है, लेकिन कैसे करना वो आपको बता देता हूँ मैं। इसके लिए हम एडमिनिस्ट्रेटिव पर वापस जाएंगे, मास्टर्स मेन्यू को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद में आपको जाना है अकाउंट्स पे। जैसे मैंने तो ऑलरेडी बना रखा है तो मैं मॉडिफाई पे जाऊंगा, अगर आपको नया क्रिएट करना है तो आपको इस ऐड फीचर्स पर जाना होगा। अब मैं आपको मॉडिफाई करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने सुमित एंड कंपनी का लेजर क्रिएट किया है, जो लेजर मैंने क्रिएट किया है उसका ग्रुप मैंने रखा है सेंट्रिक क्रेडिटर्स। उसके बाद में यहाँ पर इसकी जीएसटी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो हमने यहाँ पे फिलअप कर दी। पैन नंबर देना यहाँ पे कंपलसरी है, ये आपको ध्यान में रखना है, अदरवाइज जो TDS की जो डिडक्ट करने की रेट है वो अप हो जाएगी। और उसके बाद में आपके पास ये एक ऑप्शन आएगा TDS applicable under section 194Q, इसको आपको इनेबल करना है। अगर आप इस कंपनी से 50 लाख रुपए या इससे ज़्यादा की गुड्स अगर आपने परचेज कर ली है या आप इन फ्यूचर कर लोगे तो भी आपको इस फीचर्स को इनेबल करके रखना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे और इसको हम कर देंगे सेव, तो कुछ इस तरीके की ये बेसिक सेटिंग हमें करनी होगी। अब उसके बाद में कुछ जो हमारी TDS की जो कैटेगरी है वो बिजी सॉफ्टवेयर में ऑलरेडी क्रिएट होती है, वो आपको दिखा देता हूँ। जो TDS की कैटेगरी है, आपको मास्टर में मेन्यू में रहते हुए से TDS कैटेगरी पर आपके आना है, एंटर प्रेस करेंगे और मॉडिफाई पर जाएंगे। तो सारी TDS की कैटेगरी यहाँ पर ऑलरेडी क्रिएट है और उसमें से जो हमारा 194Q है भी ग्रॉस purchase exceeding rupees fifty lakh, यानी कि पचास लाख से ऊपर होती है तो ये TDS की जो कैटेगरी ऑलरेडी क्रिएट है। और इसके ऊपर ये सारा डिटेल्स दी हुई है भी इंडिविजुअल के ऊपर उनकी जो एग्जाम्पशन लिमिट है, थ्रेशोल्ड लिमिट वो क्या है, और टेन नंबर पेन नंबर के साथ जो TDS डिडक्ट करने की रेट क्या है और विदाउट पेन नंबर के साथ में क्या रहेगी। तो यहाँ पर इसका सेक्शन का जो कोड है वो 194Q दिया हुआ है। एप्लीकेबल जो यहाँ पर डेट है वो एक अप्रैल 2021 है, हालांकि ये एक जुलाई 2021 से शुरू होगा, ये एक पहले एक अप्रैल से ही था, तो इसको एक अप्रैल ही रहने दे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो हमारी TDS की कैटेगरी है वो ऑलरेडी क्रिएट है, हमें इसको अलग से क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। तो ये बेसिक सेटिंग्स है। और उसके बाद में हमने हमारे पास एक Purchase Invoice है एक जुलाई 2021 का और इसकी अमाउंट है पचास लाख रुपए की। तो ये एंट्री हमने यहाँ पर कर ली है, आपको मैं दिखा देता हूँ। मॉडिफाई पर हम जाएंगे और ये वो इनवॉइस है, आप देख रहे हो चौदह सौ इक्यावन और ये चौदह सौ इक्यावन वाला ये इनवॉइस नंबर है। तो इस इनवॉइस की एंट्री हमने कर दी है, वैल्यू पचास लाख रुपए की है और इसकी वैल्यू भी यहाँ पर पचास लाख रुपए की है। तो अब इस यहाँ पर आप देख रहे हो कोई अलग से कोई भी TDS है जो यहाँ पर डिडक्ट नहीं हुआ, क्योंकि जो पचास लाख की एग्जाम्पशन लिमिट है उसके बाद में जो भी परचेज हम करेंगे उस अमाउंट के ऊपर अब जो TDS है जो डिडक्ट होना शुरू हो जाएगा। तो परचेज एंट्री करने की बेसिक एंट्री वही है जैसे अभी तक हम करते हैं। अगर आपको बिजी सॉफ्टवेयर में परचेज एंट्री कैसे करते हैं अगर नहीं पता है तो आप हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की प्लेलिस्ट को आप ओपन कर लीजिए, वहां पर हमने इसको अलग अलग सीरीज वाइज बिजी सॉफ्टवेयर को यूज करना अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बताया हुआ है, वहां पर आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो ये एंट्री मैंने यहाँ पर कर ली है और उसके बाद में इसको मैंने यहाँ पर सेव कर दिया। अगर आप जैसी भी एंट्री करोगे तो आप जैसे सेव करोगे तो कुछ वार्निंग्स आपको मिलेगी। ये तो वार्निंग तो आपको दे रहा है जीएसटी नंबर की, क्योंकि ये जो जीएसटी नंबर मैंने डाला हुआ डमी जीएसटी नंबर है, तो ये इनवैलिड दिखाएगा, हम इसको ओके कर देंगे। और उसके बाद में ये आएगा TDS not detected. अब ये एक वार्निंग आपको मिलेगी। अब इस वार्निंग का हो गया, अभी ये जो TDS one nine four Q is applicable for party, आपने इसको यस कर रखे सुमित एंड कंपनी को, तो लेकिन आपने इस पर TDS अभी तक डिडक्ट नहीं किया, करना चाहोगे क्या? लेकिन अभी नहीं होगा क्योंकि जो हमारी थ्रेशोल्ड लिमिट्स है वो पचास लाख है। अगर पचास लाख के ऊपर की अमाउंट होती तब हम इसको इनेबल यानी कि यस करते। अभी हम इसको करेंगे यहाँ से नो, तो मैंने इसको नो कर दिया और बाकी इंफॉर्मेशन इसको मैंने सेव कर दी। और उसके बाद में आपको ध्यान रखना है यहाँ पर इसका न्यू रेफरेंस देना है और रेफरेंस नंबर के अंदर आपका जो इनवॉइस नंबर है वो यहाँ पर आ जाएगा और इस वाउचर को हम करेंगे सेव। अब हमारे पास एक सेकंड इनवॉइस है सुमित एंड कंपनी का और ये दो जुलाई का इनवॉइस है और इस इनवॉइस की जो वैल्यू है वो है बीस लाख रुपए की। इसकी एंट्री हम करके देखेंगे, फिर देखते हैं TDS डिडक्ट होता है या नहीं होता। एंट्री हम बिजी सॉफ्टवेयर में जाएंगे और उसके बाद में परचेज वाउचर पर ऐड हम करेंगे, डेट हम यहाँ पे करेंगे दो जुलाई को और वाउचर नंबर हम डालेंगे वन फोर डबल फाइव और उसके बाद लोकल जीएसटी है वो हमने आइटम वाइज रख ली है, कोई दिक्कत प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। और उसके बाद में सुमित एंड कंपनी वो सिलेक्ट कर दिया जीएसटी, और उसके बाद में आइटम ए क्रिएट की हुई है और उसके बाद में इसकी जो वैल्यू एक और इसकी जो फाइनल वैल्यू हम यहाँ पर डाल देंगे बीस लाख रुपए। तो ये हमने बीस लाख रुपए की अमाउंट यहाँ पर डिडक्ट कर दी है। अब बात आती है 194Q सेक्शन की। तो हम इसके बाद जैसे इसको हम सेव पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले तो आपको ये जीएसटी इनवैलिड की वार्निंग, अगर आपका जीएसटी नंबर सही आपने पोस्ट कर रखा है तो ये वार्निंग आपको नहीं देगा। यस करेंगे। अब ये ऑप्शन आ जाएगा वापस 194Q is applicable. आप इसको एप्लीकेबल करना चाहोगे तो हम इसको कर देंगे यहाँ से यस। जैसे हमने यस किया तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो ये जो टैक्स है TDS on purchase of goods bill sundry में, इसकी दो हज़ार रुपये की अमाउंट है जो इस दो लाख के बीस लाख के अमाउंट के ऊपर है जो ऑटोमेटिक डिडक्ट हो गई है। और अब इस इनवॉइस की जो नेट वैल्यू है वो अब ये रहेगी उन्नीस लाख और अट्ठानवे हज़ार रुपये। और आप यहाँ पर देख रहे हो इस बिल सन्ड्री में ये जो TDS on purchase of goods का जो लेजर बना, इससे पहले इसके ऊपर स्टार लग चुका है। अब स्टार का मतलब अब इसका भी इस बिल सन्ड्री से कोई मतलब नहीं है। आपका जो इनवॉइस की वैल्यू है वो यहाँ पर भी आपको बीस लाख रुपए दिखाई दे रहे हैं और टीडीएस कटने के बाद में भी यहाँ पे इसकी वैल्यू है जो बीस लाख रुपए ही आ रही है। तो यानी कि अब इसमें अगर आप इसका प्रीव्यू वगैरह देखो तो इस पर इसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा। इसका जो इफेक्ट है वो आपको आगे देखने को मिलेगा। हम इसको भी करते हैं सेव, ओके। और उसके बाद में ये टीडीएस डिडक्शंस की जो डिटेल है वो ओपन हो जाएगी। टीडीएस एप्लीकेबल यस है, लोअर रेट के हिसाब से हमें नहीं डिडक्ट करना। और जो टीडीएस की कैटेगरी है वो gross purchase exceeding rupees fifty lakh. और यहाँ पर उसके बाद में जो रेफरेंस नंबर यानी कि जो हमारा इनवॉइस नंबर है वो यहाँ पर आ जाएगा। जो यहाँ पर इसकी अमाउंट है वो यहाँ पर आ जाएगी। टीडीएस डिडक्ट ऑन दो जुलाई को है और जो टीडीएस की रेट है वो जीरो पॉइंट वन परसेंट है और टीडीएस की अमाउंट है वो दो हज़ार रुपये की है। और उसके बाद में यहाँ पर जो इसका सेस है वो कुछ भी नहीं है और इसको हम यहाँ से कर देंगे ओके। और इसको भी हम न्यू रेफरेंस में रखेंगे और इसको भी ओके करेंगे। अब हम इस पार्टी का एक बार स्टेटमेंट यानी कि इसकी लेजर की जो स्टेटमेंट है वो हम देख लेते हैं। हम शॉर्टकट हम यूज करेंगे कंट्रोल एल और उसके बाद सुमित एंड कंपनी का हमने लेजर स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना पड़ेगा और हम एफ टू करेंगे। जैसे हम एफ टू प्रेस किया तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो एक पचास लाख रुपए का इनवॉइस है वो क्रेडिट हो रखा है और उसके बाद में एक बीस लाख रुपए का जो इनवॉइस है वो भी यहाँ पर क्रेडिट हो गया है। और अब ये जो दो हज़ार रुपये का TDS जो हमने डिडक्ट किया है टोटल सत्तर लाख रुपए की अमाउंट के ऊपर। अब पचास लाख रुपए तो इसकी एग्जेम्प्ट डीआर सोल्ड अमाउंट है वो हमारी लैप्स हो चुकी है, उसके बाद की जो भी अमाउंट है अब उसके ऊपर है ये जो TDS अब एप्लीकेबल होता रहेगा। तो इस तरीके से ये दो हज़ार रुपये की अमाउंट है ये ऑटोमेटिक है जो उसके लेजर में डिडक्ट हो जाएगी। और अब उसके बाद में हम इसकी TDS की रिटर्न को देखेंगे। TDS की रिटर्न को देखने के लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे और आपको यहाँ पर TDS रिपोर्ट देखने को मिलेगा डिस्प्ले पे जाने के बाद में। ये TDS रिपोर्ट, TDS रिपोर्ट पे इंटर प्रेस करेंगे, फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू को हम ओपन करेंगे और जो अब हमारा क्वार्टर है वो सेकंड क्वार्टर है, ओके करेंगे। तो अभी यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर इस ट्वेंटी सिक्स क्यू के अंदर कोई भी डाटा आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा? क्योंकि जब तक हम इसकी चालान की एंट्री नहीं करेंगे तब तक आपको ये फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू में इसका सारा डाटा शो नहीं करेगा। इसका डाटा देखने के लिए अगर आप TDS डिटेल्स अगर आप देखोगे, all TDS category all reference पर हम क्लिक करेंगे और आप पीरियड आप देख सकते हो यहाँ पे, तो उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा भी इसकी जो TDS की कैटेगरी है वो हमारी ग्रॉस परचेज वाली आ गई, इनवॉइस का नंबर आ गया, सुमित एंड कंपनी आ गई, और इसकी जो पेमेंट है वो बीस लाख रुपए की है और इसके ऊपर दो हज़ार रुपये का TDS डिडक्ट हुआ है। और जैसे हमने जो TDS दो हज़ार रुपये का डिडक्ट किया है उसकी पेमेंट वाउचर में एंट्री कर देंगे तो ये हमारा ट्वेंटी सिक्स क्यू के अंदर भी डाटा है शो होना शुरू हो जाएगा। हम पेमेंट वाउचर की एंट्री भी करके देखते हैं। और TDS की एंट्री करने के लिए हम ट्रांजैक्शन मेन्यू पर जाएंगे, पेमेंट वाउचर में जाएंगे और ऐड पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर वो डेट देंगे। हालांकि डेट जो हमारा जुलाई मंथ का जो भी TDS हमने डिडक्ट किया है वो नेक्स्ट मंथ यानी कि अगस्त सात अगस्त तक हमें डिपॉजिट करवाना होगा। तो हम वहाँ पे डेट हम ले लेंगे और अब उसी लेजर को सिलेक्ट करेंगे TDS on purchase of goods. तो अभी यहाँ पर देख रहे हो इसका जो करंट बैलेंस है वो दो हज़ार रुपये सी आर, यानी कि अभी हमारी ये टैक्स की लाइबिलिटी अभी बनी हुई है। तो हम इसको यहाँ पे दो हज़ार रुपये से इसको करेंगे यहाँ से डेबिट, और उसके बाद में हमने ऑनलाइन मतलब जो इसको चालान जमा कराया बैंक ऑफ इंडिया से, इसको हम यहाँ से कर देंगे ओके, और इसको सेव पे क्लिक करें। जैसे हम सेव पर क्लिक करेंगे तो ये एडजस्टमेंट की डिटेल हमारे से पूछेगा। तो जो TDS की कैटेगरी है वो हमारी ग्रॉस परचेज एक्सचेंजिंग पचास लाख रुपए, उसको सिलेक्ट करेंगे। और ये कौन सा रेफरेंस नंबर के थ्रू हम डिपॉजिट करवा रहे हैं, जो हमारा चौदह सौ पचपन नंबर वाला इनवॉइस था उसको सिलेक्ट करेंगे हम। तो ये सारे इनवॉइस की डिटेल यहाँ से आपको पूछता रहेगा। और उसके बाद में जो पेमेंट ऑफ दी, ये सेकंड क्वार्टर की पेमेंट है, इंटरेस्ट कुछ भी नहीं लगा हुआ, पेनल्टी भी कुछ भी नहीं है, और यहाँ पे डिपॉजिट डेट ऑटोमेटिक आ जाएगी। अब चालान का नंबर जो भी आपका चालान डिपॉजिट हुआ है उसका नंबर आ जाएगा। और उसके बाद में बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू आपने डिपॉजिट कराया है, बीएसआर कोड जो आपके चालान पे प्रिंट होगा उसको यहाँ पर डाल के और इसको हम कर देंगे ओके। अब हम वापस ट्वेंटी सिक्स क्यू रिटर्न को देखेंगे, डिस्प्ले पर जाएंगे, TDS रिपोर्ट पर जाएंगे, फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू को सिलेक्ट करेंगे, सेकंड क्वार्टर सेलेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पर देख लो ट्वेंटी सिक्स क्यू की जो डिटेल है वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिलअप हो जाएगी।
तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे लगी, वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देके जरूर जाना। अगर आपकी भी कोई क्वेरी है तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।